kedarnath मंदिर से 23 किलो सोना चोरी, तीर्थ पुरोहित बोले दीवारों पर गोल्ड की जगह केमिकल पॉलिश किया गया, सरकार ने जांच कमेटी बनाई। क्या है पूरी खबर, हम आपको बताते हैं विस्तार से। नमस्कार, मैं हूं खुशबू वर्मा, आप देख रहे हैं NAZAR TODAY। kedarnath धाम के तीर्थ पुरोहित और चार धाम महापंचायत के उपाध्यक्ष संतोष त्रिवेदी ने मंदिर को दान में मिला तेईस दशमलव सात आठ किलो सोना चोरी होने का आरोप लगाया है। यह सोना मंदिर के गर्भगृह की दीवारों पर के परत के रूप में लगाया गया था, जिसे मुंबई के एक व्यापारी ने दान में दिया था। न्यूज एजेंसी एएनआई के मुताबिक त्रिवेदी का आरोप है कि मंदिर के गर्भगृह में पिछले साल सितंबर अक्टूबर में सोने की परत चढ़, चढ़ाने का काम हुआ था। जब सोने की प्लेटें लगाई गई थी तो अब उन्हें पॉलिश करने की क्या जरूरत थी, लिहाजा इसकी जांच जरूरी है। वहीं कांग्रेस नेता और उत्तराखंड के पूर्व मंत्री नव प्रभात का कहना है कि एक दानदाता के सोना दान करने पर संदेह किया जा रहा है। दान में कितना सोना मिला, तांबे में सोना क्यों मिलाया गया, ऐसे कई सवाल हैं। kedarnath ही नहीं, बद्रीनाथ में भी ऐसा घोटाला होने की जानकारी मिल रही है। बढ़ते विवाद के बीच अब उत्तराखंड सरकार ने संस्कृति एवं धार्मिक मामलों के सचिव हरिश्चंद्र सेमवाल और गढ़वाल कमिश्नर की अध्यक्षता में एक जांच कमेटी बनाई है। राज्य के पर्यटन, धर्मस्व एवं संस्कृति मंत्री सतपाल महाराज ने शुक्रवार को कहा, कमेटी में विशेषज्ञों के साथ स्वर्णकार भी होंगे, जो भी दोषी होगा इसके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। सतपाल ने विवाद बढ़ने पर कहा कि सोना चढ़ाने का काम भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के विशेषज्ञों की देखरेख में किया गया है। एक दानदाता ने सोना खरीदा और इसे गर्भगृह की दीवारों पर जड़वाया। इसमें मंदिर समिति की कोई प्रत्यक्ष भूमिका नहीं थी। काम पूरा होने के बाद इसका बिल और अन्य कागजात दानदाता ने मंदिर समिति के पास जमा कर दिया। विपक्षी दल मामले को जबरन तुल देकर चार धाम यात्रा में खलल डालने की कोशिश कर रहे हैं। मंदिर समिति ने कहा था कि आरोप झूठे हैं और इससे पहले बद्रीनाथ केदारनाथ मंदिर समिति ने आरोप झूठे बताए थे। कमेटी ने कहा था कि गर्भगृह में तेईस दशमलव सात आठ किलोग्राम सोने का इस्तेमाल किया गया है। सोने की परत चढ़ाने के काम में तांबे की प्लेटें का इस्तेमाल बेस के रूप में किया गया है। इसका कुल वजन करीब एक हज़ार किलो से ज़्यादा था। इसकी कीमत उनतीस लाख रुपए थी। तो ऐसे ही तमाम खबरों को देखने के लिए देखते रहें NAZAR TODAY। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।